नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। आज है 22 जनवरी, दिन सोमवार। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। बिहार में विभाग युवाओं और कामगारों के कौशल का करेगा सर्वे। रामायण काल से जुड़े हैं बिहार के ये स्थान बेहद है खास। चार वर्ष के इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम की तैयारी में लगा शिक्षा विभाग। पेट्रोल पंप पर कम डीजल या पेट्रोल मिलने पर इस नंबर पर करे शिकायत। विराट के लिए भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाले यह मैच इसलिए हैं खास। अब चलिए बढ़ते हैं बिहार के अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। UP Roadways में कंडक्टर के पदों पर निकली भर्ती। UP Roadways conductor भर्ती के लिए नौकरी की चाह रखने वाले उम्मीदवारों के लिए उत्तर प्रदेश राज्य सड़क परिवहन निगम अच्छी खबर लेकर आया है। दरअसल परिवहन निगम द्वारा प्रदेश के छह क्षेत्रों में परिचालकों के कुल सोलह पदों पर भर्ती आई है। यह भर्ती अलीगढ़, मुरादाबाद, लखनऊ, बरेली, गाजियाबाद और नोएडा में होगी। भर्ती आउटसोर्स के माध्यम से की जानी है। यदि शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से उम्मीदवारों ने इंटरमीडिएट परीक्षा पास की हो, साथ ही उनके पास सीसीसी प्रमाण पत्र भी होने चाहिए। इसके अलावा जिन भी उम्मीदवारों के पास एनसीसी सर्टिफिकेट है या फिर भारत स्काउट एंड गाइड का राज्य या राष्ट्रपति पुरस्कार प्रमाण पत्र है, उन्हें पाँच परसेंट तक का एक्स्ट्रा वेटेज दिया जाएगा। आयु सीमा अठारह वर्ष से लेकर चालीस वर्ष तक के बीच में होनी चाहिए। हालांकि आरक्षित उम्मीदवारों को छूट दिए जाएंगे। उम्मीदवार भर्ती के लिए सेवा योजन dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। यदि भर्ती के नाम पर कोई पैसा या घूस मांगा जा रहा है तो आप इसकी शिकायत एक आठ शून्य शून्य एक आठ शून्य एक आठ सात सात पर कर सकते हैं। आज है Ayodhya Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा समारोह। आज Ayodhya में होने वाले प्राण प्रतिष्ठा समारोह की तैयारी पूरी की जा चुकी है। इस समारोह में देश के कई बड़े उद्योगपति, मशहूर हस्तियां, लोकप्रिय क्रिकेटर, संत और देश के प्रधानमंत्री को शामिल होने के लिए न्योता मिला है। केवल भारत ही नहीं बल्कि पूरी दुनिया की नजरें आज के प्राण प्रतिष्ठा समारोह पर टिकी हुई हैं। होने वाले कार्यक्रम को लेकर Shri Ram Janmabhoomi Teerth Kshetra Trust के द्वारा बताया गया है कि Ayodhya में श्री राम जन्मभूमि पर होने वाली प्राण प्रतिष्ठा समारोह में प्रातःकाल दस बजे से मंगल ध्वनि का भाव वादन किया जाएगा। विभिन्न राज्यों से पचास से अधिक मनोरम वाद्य यंत्र लगभग दो घंटे तक इसके साक्षी बनेंगे। ट्रस्ट द्वारा बताया गया कि मेहमानों को साढ़े दस बजे तक राम जन्मभूमि परिसर में प्रवेश करना होगा। साथ ही प्रवेशिका के जरिए ही प्रवेश संभव हो सकेगा। आगे रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह की विधि दोपहर बारह बजकर बीस मिनट पर शुरू होगी। फिर प्राण प्रतिष्ठा की मुख्य पूजा अभिजीत मुहूर्त में की जाने वाली है। बता दें कि समारोह का शुभ मुहूर्त काशी के विद्वान गणेश्वर शास्त्री द्रविड़ द्वारा निकाला गया है। यह शुभ मुहूर्त बारह बजकर उनतीस मिनट और आठ सेकेंड से बारह बजकर तीस मिनट और बत्तीस सेकेंड तक रहने वाला है। प्राण प्रतिष्ठा का शुभ मुहूर्त केवल चौरासी सेकेंड के ही है। इस दौरान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के हाथों श्री राम के विग्रह की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है।
बिहार में विभाग युवाओं और कामगारों के कौशल का करेगा सर्वे। बिहार में जल्द ही कामगारों और युवाओं का सर्वे बिहार सरकार करवाने वाली है। यह सर्वे डोर टू डोर श्रम संसाधन विभाग द्वारा युवाओं के कौशल की पहचान करने के लिए किए जाएंगे। इस सर्वे के बाद युवाओं और कारीगरों के रिपोर्ट तैयार होंगे और इसी रिपोर्ट के आधार पर विभाग राज्य सरकार की मदद से युवाओं के लिए रोजगार का सृजन करेगी। इस सर्वे का उद्देश्य युवाओं और कामगारों के पलायन को रोकना और राज्य में रोजगारों का सृजन करना है। साथ ही दूसरे राज्य के कामगारों को भी बिहार राज्य से जोड़ने की तैयारी है। सर्वे के बाद रिपोर्ट के मुताबिक युवा जिस भी क्षेत्र में रोजगार चाहते हैं या फिर जिस भी क्षेत्र में वे पहले से अच्छे हैं, उस क्षेत्र में विभाग द्वारा ट्रेनिंग की व्यवस्था की जाएगी। युवाओं के जो कौशल डेटा विभाग के सामने आएंगे, उसके आधार पर ही बिहार से बाहर रह रहे श्रमिकों को रोजगार से जोड़ने के लिए मैसेज भेजने की भी तैयारी है। मैसेज में उनके कौशल के अनुसार जो रोजगार होंगे उससे संबंधित जानकारी दी जाएगी। साथ ही मोबाइल नंबर भी दिया जाएगा। इस मोबाइल नंबर की मदद से युवा खुद से अपने रोजगार के लिए बातचीत कर सकेंगे और अधिक जानकारी प्राप्त कर सकेंगे। बिहारी पहचान में आज हम बात करेंगे प्रकाश झा के बारे में। प्रकाश झा एक भारतीय फिल्म निर्माता, अभिनेता, निर्देशक और पटकथा लेखक हैं, जो ज्यादातर अपनी राजनीतिक और सामाजिक राजनीतिक फिल्मों जैसे हिप हिप हुर्रे, दामूल, मृत्युदंड, गंगाजल, अपहरण, राजनीति, आरक्षण, चक्रव्यूह, सत्याग्रह और डर्टी पॉलिटिक्स जैसी मल्टी स्टारर फिल्में फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। वह फेसेस आफ्टर द स्टॉर्म और सोनल जैसे राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार विजेता वृत्त चित्रों के निर्माता भी हैं। वह एक प्रोडक्शन कंपनी प्रकाश झा प्रोडक्शंस चलाते हैं। वह patna में पी एन एम मॉल और जमशेदपुर में P N M mall hitech के भी मालिक हैं। 2013 में उन्होंने तुषार हीरानंदानी द्वारा निर्देशित जीवनी फिल्म सांड की आंख में अभिनय किया था। उन्होंने तोमर परिवार के मुखिया रतन सिंह तोमर की भूमिका निभाई थी। पंचायत सरकार भवन निर्माण के लिए जारी हुए इतने राशि। प्रदेश सरकार ने 1300 करोड़ रुपए की राशि पंचायत सरकार भवन निर्माण के लिए जारी की है, ताकि 2000 पंचायत सरकार भवनों के निर्माण में तेजी आ सके। बता दें कि पंचायत सरकार भवन का निर्माण 2000 ग्राम पंचायत में वित्तीय वर्ष 2023-24 में करवाया जाना है। इसके निर्माण में करीब इकतालीस अरब इकहत्तर करोड़ रुपए की लागत आ सकती है। छठे वित्त आयोग की 1300 करोड़ रुपए की राशि पंचायती राज विभाग ने पंचायत सरकार भवन निर्माण के लिए जारी कर दिए हैं। यह राशि अभी जिला पंचायत राज पदाधिकारी को आवंटित किए गए हैं। बता दें कि पंचायत सरकार भवन का निर्माण चरणबद्ध तरीकों से राज्य के सभी आठ हजार तिरपन ग्राम पंचायतों में करवाए जाने की योजना बनाई गई है। बारहवीं बोर्ड के बच्चों के इस दिन तक एडमिट कार्ड हो सकते हैं डाउनलोड। एक से 12 फरवरी 2024 तक बिहार बोर्ड इंटरमीडिएट की परीक्षा आयोजित होने वाली है। इसके लिए बिहार बोर्ड द्वारा शेड्यूल भी जारी किया जा चुका है। साथ ही परीक्षा में शामिल होने वाले बच्चों के लिए एडमिट कार्ड भी जारी किए जा चुके हैं। बारहवीं के स्कूल के प्रिंसिपल बच्चों के एडमिट कार्ड को डाउनलोड करेंगे और उसके बाद बच्चों को बांटेंगे। यदि आपके स्कूल के प्रिंसिपल यूजर आईडी और पासवर्ड दे रहे हैं तो आप स्वयं भी इस एडमिट कार्ड को डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करने के लिए आपको बिहार स्कूल शिक्षा बोर्ड की official website secondary dot Bihar board online dot com पर जाना होगा। बता दें कि एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की आखिरी तारीख इकतीस जनवरी 2024 है।
रामायण काल से जुड़े बिहार की ये जगह है बेहद खास। पौराणिक कथाओं के मुताबिक रामायण काल में ही बिहार का अपना एक अलग ही जुड़ाव है। ऐसे में राम मंदिर बनने पर प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर Ayodhya में जितनी तैयारी और खुशी है, ठीक उतना ही उत्साह बिहार में भी देखने को मिल रहा है। बिहार के ही मिथिला क्षेत्र में मां सीता का जन्म हुआ था। आज हम आपको बिहार के कुछ ऐसी ही जगहों की जानकारी देंगे जो मां सीता और राम से जुड़े हैं। तो बता दें कि बिहार के munger में सीता कुंड है। यहाँ पर त्रेता युग में जब मां सीता लंका से लौट कर आई थी तब उन्होंने अपनी अग्नि परीक्षा दी थी। वहीं दरभंगा के कमतौल में अहिल्या स्थान है, जहां श्री राम ने अपने चरण स्पर्श से देवी अहिल्या का उद्धार किया था। लखीसराय में आपको श्रृंगी ऋषि का आश्रम देखने को मिल जाएगा। यह वही जगह है जहां राजा दशरथ के आग्रह पर श्रृंगी ऋषि ने पुत्र कामेष्टि यज्ञ करवाया था। बक्सर में महर्षि विश्वामित्र के आश्रम में राम और लक्ष्मण ने विशेष शिक्षा पाई थी, जहां उन्होंने तारका और सुबाहु जैसे कई राक्षसों का वध किया था। इसके अलावा गया वही स्थान है जहां राम और सीता लक्ष्मण अपने पिता के पिंडदान के लिए पहुंचे थे। चार वर्ष के इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम की तैयारी में लगा शिक्षा विभाग। मीडिया में चल रही खबरों के मुताबिक शिक्षा विभाग आने वाले नए सत्र से राज्य में चार वर्ष के इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम की तैयारी में लग चुका है। इस चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम को प्रदेश में सरकार द्वारा संचालित सभी जिला शिक्षा एवं प्रशिक्षण संस्थानों, प्राथमिक शिक्षक शिक्षा महाविद्यालय में संचालित करने की सहमति दे दी गई है। बता दें कि यह चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम इस नए सत्र में आठ डाइट में लागू किया जाएगा। इस प्रोग्राम के तहत बीएससी, बीएड, बीए बीएड और बीकॉम बीएड की पढ़ाई होनी है। इस पाठ्यक्रम को महाविद्यालय स्तर पर संचालित करने के लिए सहायक अध्यापक नियुक्त भी किए जाने हैं। शिक्षा विभाग द्वारा जो जानकारी मिली है उसके अनुसार चार वर्षीय इंटीग्रेटेड टीचर्स एजुकेशन प्रोग्राम को शुरू करने के लिए रेगुलेशन 2014 में बदलाव भी किया जाएगा, क्योंकि क्योंकि विश्वविद्यालय अनुदान आयोग ने जो मानक तय किए हैं उसके अनुपालन में यह बदलाव जरूरी है। पेट्रोल पंप पर कम डीजल या पेट्रोल मिलने पर इस नंबर पर करें शिकायत। यदि आप किसी पेट्रोल पंप पर पेट्रोल या डीजल भरवाते हैं और आपको किसी प्रकार की धांधली का शक होता है तो कई बार आप इस चीज को नजरअंदाज कर देते हैं। कई बार तो पेट्रोल प्रशासन भी इसकी शिकायत करने पर नजरअंदाज कर देता है, लेकिन आप पेट्रोल पंप की यह शिकायत पेट्रोल कंपनियों के टोल फ्री नंबर पर कर सकते हैं। यदि आपको इंडियन ऑयल के पेट्रोल पंप और एचपी पेट्रोल पंप की शिकायत करनी है तो यह शिकायत एक आठ शून्य शून्य दो तीन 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 पाँच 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 पर कर सकते हैं। वहीं रिलायंस के पेट्रोल पंप की शिकायत एक आठ शून्य शून्य आठ नौ एक नौ शून्य दो तीन पर कर सकते हैं। इन टोल फ्री नंबर के अलावा आप यह शिकायत इन कंपनियों के वेबसाइट पर भी जाकर कर सकते हैं। इन योजनाओं से बिहार के कई जिलों में अच्छी होगी सिंचाई की सुविधा। बिहार में आधा दर्जन नदी जोड़ योजनाओं पर काम किया जा रहा है। ये योजना राज्य में सिंचाई सुविधा और ग्राउंड लेवल को सुधारने के लिए है। वहीं इस वर्ष बागमती शांति धार बूढ़ी बूढ़ी गंडक नदी जोड़ योजना का काम बिहार में पूरा होने की संभावना है।
बता दें कि इस योजना के तहत samastipur जिले के कल्याणपुर प्रखंड के घोघरा के निकट से निकलने वाले शांति धार के रास्ते बागमती नदी का पानी लाया जाएगा। साथ ही बूढ़ी गंडक नदी में samastipur के खानपुर प्रखंड के त्रिमुहानी ग्राम के निकट मिलाया जाएगा। जल संसाधन विभाग द्वारा जिन आधा दर्जन नदियों को जोड़ने की योजना तैयार की गई है, उसमें कोसी मेची लिंक योजना, बागमती शांति धार बूढ़ी गंडक नदी जोड़ गंडक छाड़ी दाहा घाघरा लिंक योजना, फल्गु पैमार लिंक योजना, गंडक माही गंगा लिंक योजना, सकरी नाटा योजना और त्रिशूला बलान लिंक योजना शामिल है। बिहार में तीन नदी जोड़ योजनाओं पर इन योजनाओं के अलावा भी काम चल रहा है। इन योजनाओं की मदद से बिहार के आधा दर्जन से भी अधिक जिलों में सिंचाई की अच्छी सुविधा देखने को मिलेगी। बिहार पर्यटन में आज हम बात करेंगे vaishali के बारे में। vaishali बिहार प्रांत के vaishali जिला में स्थित एक गांव है। ऐतिहासिक स्थल के रूप में प्रसिद्ध यह गांव muzaffarpur से अलग होकर 12 अक्टूबर 1972 को vaishali के जिला बनने पर इसका मुख्यालय हाजीपुर बनाया गया था। वज्जिका यहाँ की मुख्य भाषा है। ऐतिहासिक प्रमाणों के अनुसार vaishali में ही विश्व का सबसे पहला गणतंत्र यानी रिपब्लिक कायम किया गया था। भगवान महावीर की जन्मस्थली होने के कारण जैन धर्म के मतावलंबियों के लिए vaishali एक पवित्र स्थल है। भगवान बुद्ध का इस धरती पर तीन बार आगमन हुआ था। यह उनकी कर्म भूमि भी रही है। महात्मा बुद्ध के समय सोलह महाजनपदों में vaishali का स्थान मगध के समान महत्वपूर्ण था। अति महत्वपूर्ण बौद्ध एवं जैन स्थल होने के अलावा यह जगह पौराणिक हिंदू तीर्थ एवं पाटलिपुत्र जैसे ऐतिहासिक स्थल के निकट है। आज vaishali पर्यटकों के लिए भी बहुत ही लोकप्रिय स्थान है। vaishali में आज दूसरे देशों के कई मंदिर भी बने हुए हैं। गणतंत्र दिवस के अवसर पर खादी मॉल में ग्राहकों के लिए भारी छूट। खादी हैंडलूम और हैंडक्राफ्ट उत्पादों पर 50 प्रतिशत तक की छूट खादी मॉल में गणतंत्र दिवस के अवसर पर दिए जा रहे हैं। बता दें कि गणतंत्र दिवस के इस खास अवसर पर खादी मॉल में तिरंगे झंडे, अशोक स्तंभ, बैज, अंग वस्त्र, तिरंगा के रंग में रंगा कपड़ा इस गणतंत्र दिवस ग्राहकों को काफी आकर्षित कर रहा है। इन ऑफर्स को लेकर बिहार राज्य खादी व ग्रामोद्योग बोर्ड के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी दिलीप कुमार द्वारा बताया गया है कि राज्य के बुनकरों को बाजार देने के लिए खादी मॉल में 50 प्रतिशत छूट देने का निर्णय लिया गया है। इससे पहले यह छूट गांधी जयंती के मौके पर पूरे अक्टूबर तक था, जिसमें खादी वस्त्रों की जमकर खरीदारी की गई थी। 2024 के जनवरी में लगे इस छूट में भागलपुरी सिल्क, मधुबनी की मसली, nalanda और गया के सूती वस्त्र की बिक्री हो रही है। इस छूट का सीधा लाभ राज्य के बुनकरों और कारीगरों को मिलेगा। खादी मॉल में साड़ी, धोती, कुर्ता सहित सभी तरह के कपड़े आदि कीमत पर मिल रहे हैं। बिहार में इस उद्देश्य से स्थापित होंगे 43 नए पुलिस सब डिवीजन। बिहार में जल्द ही 43 नए पुलिस सब डिवीजन बनाए जाने की खबर सामने आई है। इसका उद्देश्य कानून व्यवस्था में सुधार करना है। बनाए जाने वाले 43 पुलिस सब डिवीजन खास तौर पर सांप्रदायिक हिंसा की घटनाओं से तुरंत और कुशलतापूर्वक निपटने में सक्षम होंगे। इस संबंध में गृह विभाग के एक अधिकारी द्वारा कहा गया है कि सभी 43 पुलिस सब डिवीजन शहरी क्षेत्र या जिला मुख्यालय में ही स्थित होंगे। उन्होंने बताया कि सरकार ने प्रस्ताव को मंजूरी दे दी है और इसे जल्द ही कैबिनेट के पास भेजा जाएगा। पुलिस सब डिवीजन का कामकाज डीएसपी रैंक के अधिकारी की देखरेख में चलेगा। यह कदम कांड के अनुसंधान में गड़बड़ी और देरी के साथ अन्य मामलों के पेंडिंग रहने की स्थिति को देखते हुए लिया गया है।
साथ ही इसका मुख्य उद्देश्य राज्य में बैकलॉग पेंडिंग केस को जल्द से जल्द निपटाना और पुलिस पर काम का बोझ कम करना है। सुशांत के जन्मदिन पर रिया चक्रवर्ती और उनकी बहन ने शेयर किया ये पोस्ट। भले ही बॉलीवुड एक्टर सुशांत सिंह राजपूत अब हमारे बीच नहीं रहे, लेकिन आज भी उनकी यादें सभी के बीच जिंदा है। बीते ही दिनों सुशांत सिंह राजपूत का जन्मदिन था और इस अवसर पर उनके फैंस ने उन्हें जन्मदिन की बधाई देते हुए कई तस्वीरें सोशल मीडिया पर शेयर की हैं। इसी बीच रिया चक्रवर्ती और उनकी बहन श्वेता सिंह ने भी सोशल मीडिया पर सुशांत सिंह राजपूत के जन्मदिन के अवसर पर कुछ तस्वीरें शेयर की थी। दरअसल रिया चक्रवर्ती ने सुशांत सिंह राजपूत की तस्वीर अपने इंस्टाग्राम स्टोरी पर लाल दिल के साथ शेयर की थी। वहीं उनकी बहन श्वेता सिंह ने अपने लाल दिल के साथ शेयर की थी। वहीं उनकी बहन श्वेता सिंह ने अपने भाई की तस्वीरें शेयर करते हुए कैप्शन में लिखा, हैप्पी बर्थडे मेरे सोना सा भाई, I love you forever. अनंत से शक्ति अनंत तक। आशा है कि आप लाखों दिलों में आज भी जिंदा होंगे और उन्हें अच्छा करने और अच्छा बनने के लिए इंस्पायर कर रहे होंगे। आपकी विरासत उन लाखों लोगों के लिए है जिन्हें आपने भगवान जैसा और उदार बनने के लिए प्रेरित किया है। हैप्पी बर्थडे हमारे गाइडिंग स्टार। आयुष्मान भारत योजना के लाभार्थियों की परेशानी दूर करने के लिए हो रही है तैयारी। आयुष्मान योजना के लाभार्थियों को अपने इलाज के लिए ना जाने कई कागजात ढोने पड़ते हैं। अब इन परेशानियों को देखते हुए फैसला लिया गया है कि अब लाभार्थियों के स्वास्थ्य रिकॉर्ड कंप्यूटर में सुरक्षित रखे जाएंगे। इसके लिए स्वास्थ्य विभाग आयुष्मान भारत हेल्थ अकाउंट बनाने की तैयारी कर रहा है। इस काम में तेजी लाई जा सके इसके लिए विभाग अपने स्तर पर टीम बना रहा, जो जिलों में चल रही योजनाओं की मॉनिटरिंग करेंगे। मिली जानकारी के अनुसार बिहार में अब तक एक दशमलव आठ तीन करोड़ लोगों के आभा अकाउंट बन चुके हैं। इस मामले में बिहार पूरे देश में फिलहाल ग्यारहवें स्थान पर बना हुआ है। वहीं उत्तर प्रदेश छह दशमलव पाँच दो करोड़ आभा अकाउंट के साथ पहले स्थान पर है। बाईस और तेईस जनवरी को फौकानी और मौलवी की परीक्षा हुई रद्द। बाईस और तेईस जनवरी को फौकानी और मौलवी की परीक्षा होने वाली थी, लेकिन बिहार मदरसा बोर्ड की तरफ से इस कार्यक्रम में बदलाव किया गया है। दरअसल बाईस और तेईस जनवरी को होने वाले इस परीक्षा को रद्द कर दिया गया है। अभी यह परीक्षा नए तारीख को ली जाएंगी। इस संबंध में बिहार राज्य मदरसा शिक्षा बोर्ड के अध्यक्ष सलीम प्रवेश द्वारा बताया गया कि आप परिहार कर्म के चलते बाईस और तेईस जनवरी को होने वाले एग्जाम को टाल दिया गया है। अब यह परीक्षा उनतीस और तीस जनवरी को होगी। बाकी की परीक्षा यथावत रहेगी, जिसमें पहली पाली में परीक्षा आठ बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगी और दोपहर बारह बजे तक समाप्त हो जाएगी। वहीं दूसरी पाली की परीक्षा एक बजकर पैंतालीस मिनट पर शुरू होगी और शाम के समय पाँच बजे तक समाप्त हो जाएगी। परीक्षा शुरू होने के पंद्रह मिनट पहले ही परीक्षार्थी को प्रश्न पत्र दे दिए जाएंगे। प्रदेश के तापमान तीन से पाँच डिग्री तक हो सकते हैं कम। आज प्रदेश के कुछ भागों में कुहासा छाए रहने की संभावना जताई गई है। प्रदेश में चौबीस घंटे के दौरान राज्य के अधिकतम तापमान में तीन से पाँच डिग्री सेल्सियस की कमी होने का पूर्वानुमान है। आज का मौसम शुष्क रहने वाला है। वहीं प्रदेश में अधिकतम तापमान चौदह से सोलह डिग्री और न्यूनतम तापमान छह से आठ डिग्री या चार से छह डिग्री तक रह सकता है। प्रदेश में कई जगहों पर धूप नहीं निकलने के कारण लोगों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ रहा। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के कुछ हिस्से में लगा शीतलहर की संभावना भी जताई गई है।
patna के इन मंदिरों में आज प्राण प्रतिष्ठा समारोह को लेकर है खास तैयारी। आज का दिन राम भक्तों के लिए बेहद ही खास है, क्योंकि आज श्री राम मंदिर में रामलला का प्राण प्रतिष्ठा समारोह होने वाला है। इस समारोह को लेकर केवल Ayodhya ही नहीं, पूरे देश भर में इसकी तैयारी जोरों शोरों से चल रही है। बिहार में भी समारोह को लेकर खास आयोजन किए जा रहे हैं। आज के दिन यहाँ के प्रमुख धार्मिक स्थान पर patna में महावीर मंदिर, इस्कॉन टेम्पल, श्री गौरिया मठ, पंचरूपी मंदिर, गर्दनी बाग, ठाकुरबाड़ी और बिरला मंदिर में रामकथा, अष्टयाम, राममय भजन, कीर्तन, भंडारा और दीपोत्सव बड़े ही धूमधाम से होने वाले हैं। वहीं patna के महावीर मंदिर की बात करें तो यहाँ दक्षिणी कोने पर मंदिर में स्थित राम और सीता की प्रतिमा पर सुबह नौ बजे से अखंड कीर्तन का आयोजन होगा। वहीं रात नौ बजे रामचरितमानस से राम जन्म प्रसंग और अन्य रामधुन कीर्तन होने वाले हैं। बता दें कि आज के दिन महावीर मंदिर को फूलों से सजाया जाएगा। बता दें कि आज के दिन महावीर मंदिर को फूलों से सजाया गया है। यहाँ शाम के छह बजे महावीर मंदिर प्रांगण में ग्यारह सौ दिए भी जलाए जाएंगे। मंत्री चंद्रशेखर को शिक्षा विभाग से हटाए जाने पर अशोक चौधरी का बयान। 20 जनवरी की रात मंत्री चंद्रशेखर को अचानक शिक्षा विभाग के पद से हटा दिया गया। मंत्री चंद्रशेखर को उनके पद से हटाने की सबसे बड़ी वजह रही उनके विवादित बयान। चल रही खबरों के मुताबिक मंत्री चंद्रशेखर के विवादित बयानों को लेकर सीएम नीतीश भी नाराज चल रहे थे। अब मंत्री चंद्रशेखर को शिक्षा पद से हटाए जाने के बाद भवन निर्माण मंत्री अशोक चौधरी का बयान सामने आया है। जब मीडिया द्वारा अशोक चौधरी से पूछा गया कि चंद्रशेखर समेत राजद के तीन मंत्रियों का विभाग क्यों बदल दिया गया, तो उसका जवाब देते हुए अशोक चौधरी ने कहा, राजद कोटे के मंत्रियों के पास कौन सा विभाग रहेगा इसका फैसला राजद का नेतृत्व ही करता है, इसमें हम लोगों का कोई हस्तक्षेप नहीं होता है। वहीं जब मीडिया द्वारा पूछा गया कि नीतीश कुमार चंद्रशेखर से नाराज चल रहे थे, तो उसके जवाब में अशोक चौधरी ने कहा, नीतीश जी लालू यादव और तेजस्वी मिलने गए थे और उसके बाद विभाग बदल गया, थोड़ा आप लोग ही जोर घटाव कर लीजिए कि ऐसा क्यों हुआ है। बीजेपी ने जदयू कार्यालय के सामने कर्पूरी जयंती मनाने का किया ऐलान। बिहार में कर्पूरी जयंती को लेकर भाजपा और जदयू में तकरार देखने को मिल रही है। बता दें कि जहां बीजेपी patna के मिलर हाई स्कूल में कर्पूरी ठाकुर जयंती का समारोह आयोजन करने वाली है, तो वहीं नीतीश कुमार की पार्टी जदयू वेटनरी कैंपस में यह समारोह आयोजित करने की तैयारी कर रही है। लेकिन जदयू ने मिलर स्कूल मैदान को तेईस जनवरी के लिए बुक करवा लिया है और वहां पर जदयू का पंडाल भी बनना शुरू हो चुका है। इसे देखते हुए बीजेपी के लोग जदयू का विरोध कर रहे हैं। उनका कहना है कि उनके कार्यक्रम को रोकने की कोशिश की जा रही है, जबकि बीजेपी ने नवंबर में ही जिला प्रशासन को आवेदन देकर ग्राउंड को बुक करवा लिया था। बीजेपी ने नीतीश कुमार के समर्थकों पर मैदान पर अवैध कब्जा करने का आरोप लगाया है। साथ ही कर्पूरी जयंती जदयू कार्यालय के सामने मनाने की घोषणा कर दी है। मामले को लेकर सम्राट चौधरी द्वारा कहा गया है कि 18 साल सत्ता में रहने के कारण जदयू के नेता गुंडागर्दी पर उतर आए हैं। 24 जनवरी को भारतीय जनता पार्टी यहां कर्पूरी ठाकुर का जन्म शताब्दी समारोह मनाने वाली है, लेकिन यहां पर अब कब्जा किया जा रहा है।
राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा के लिए सीएम नीतीश को मिला निमंत्रण। कांग्रेस के राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा बिहार के सीमांचल क्षेत्र में प्रवेश करेगी। इसे लेकर कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता तैयारी में लगे हुए हैं। इसी को लेकर कांग्रेस पार्टी की महिला राष्ट्रीय अध्यक्ष अलका लांबा ने पूर्णिया में प्रेस कॉन्फ्रेंस किया। इस दौरान उन्होंने बताया कि राहुल गांधी की नई यात्रा इसी महीने बिहार से होकर गुजरेगी। इस दौरान उन्होंने बताया कि राहुल गांधी चार दिन तक बिहार में रहने वाले हैं। साथ ही उन्होंने कहा कि यात्रा में बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार को भी शामिल होने के लिए निमंत्रित किया गया है। हम चाहते हैं कि वह इसका हिस्सा बने। अब नीतीश कुमार को यह फैसला लेना है कि वह राहुल गांधी के साथ शामिल होंगे या नहीं। विराट के लिए भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाला यह मैच इसलिए है खास। 25 जनवरी को भारत और इंग्लैंड के बीच पांच मैचों की टेस्ट सीरीज खेले जाने वाली है। यह मुकाबला हैदराबाद के राजीव गांधी स्टेडियम में होने वाला है। इस सीरीज के दौरान विराट कोहली पर सबकी निगाहें होंगी, क्योंकि भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जाने वाले इस टेस्ट सीरीज में यदि विराट कोहली एक सौ बावन रन बना लेते हैं तो उनके टेस्ट क्रिकेट में 9000 रन हो जाएंगे और यह रिकॉर्ड अभी तक केवल तीन भारतीय क्रिकेटरों ने ही अपने नाम किए हैं, जिनमें सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और सुनील गावस्कर शामिल हैं। वहीं इस मैच के दौरान यदि विराट कोहली नौ चौके लगाते हैं तो उनके टेस्ट क्रिकेट में पूरे हजार चौके हो जाएंगे। ऐसे में सचिन तेंदुलकर, राहुल द्रविड़ और वीरेंद्र सहवाग, वीवीएस लक्ष्मण और सुनील गावस्कर क्रिकेट के रिकॉर्ड के साथ विराट का नाम भी जुड़ जाएगा। भारत के इतिहास में आज की तारीख है बेहद खास। देहरादून में दृष्टिहीनों के लिए उन्नीस में राष्ट्रीय पुस्तकालय की स्थापना हुई थी। पश्चिम बंगाल के दुर्गापुर में इस्पात कारखाना उन्नीस सौ पैंसठ में शुरू हुआ था। स्वतंत्रता सेनानी ठाकुर रोशन सिंह का अठारह में जन्म हुआ था। हिंदी फिल्मों के एक अभिनेता, पटकथा लेखक, निर्माता, निर्देशक और संपादक विजय आनंद का उन्नीस में जन्म हुआ था। भारतीय अभिनेत्री नम्रता शिरोडकर का उन्नीस सौ बहत्तर में जन्म हुआ था। कर्नाटक संगीत शैली के प्रसिद्ध गायक तथा मैग्सेसे पुरस्कार प्राप्त करने वाले व्यक्ति टी एम कृष्णा का उन्नीस सौ छिहत्तर में जन्म हुआ था। असम के सामाजिक कार्यकर्ता तरुण राम फूकन का उन्नीस सौ सतहत्तर में जन्म हुआ था। त्रिपुरा के नौवें मुख्यमंत्री मानिक सरकार का उन्नीस सौ उनचास में जन्म हुआ था। सोलह सौ छियासठ में मुगल बादशाह शाहजहां का निधन हुआ था। दो हज़ार चौदह में प्रसिद्ध तेलुगु फिल्म निर्माता और फिल्म अभिनेता ए नागेश्वर का निधन हुआ था। फोन गुम या चोरी हो जाने पर ऐसे करें बैंक डिटेल्स की सुरक्षा। आज हम सभी की जिंदगी में स्मार्टफोन एक महत्वपूर्ण हिस्सा बन चुका है। ऐसे में हम कई जरूरी चीजें अपने फोन में ही सेव करके रखते हैं, जिसमें से एक हमारे बैंक से जुड़ी जानकारी भी होती है। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि किसी कारण हमारा फोन गुम या चोरी हो जाता है। ऐसे में हमारे फोन में सेव बैंक डिटेल्स का कोई गलत इस्तेमाल कर सकता है। इसलिए ऐसे समय में सबसे पहले अपने बैंक डिटेल्स को सुरक्षित करना चाहिए। अगर आपके साथ भी कभी ऐसा होता है तो सबसे पहले आप कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करें और कुछ जानकारी देकर तुरंत मोबाइल बैंकिंग को बंद करवा दें। हमारा सिम कार्ड हमारे बैंक अकाउंट से डायरेक्ट लिंक होता है, इसलिए टेलीकॉम ऑपरेटर को संपर्क करें या फिर आउटलेट पर जाएं और सिम कार्ड को ब्लॉक करवा लें। इसके साथ ही तुरंत सभी यूपीआई आईडी और वॉलेट्स को भी बंद करवा दें, क्योंकि इन यूपीआई ऐप से हमारे अकाउंट लिंक होते हैं। ऐसे में मोबाइल को चुरा कर ले जाने वाला व्यक्ति यूपीआई ऐप्स तक पहुंच सकता है और हमारा पैसा साफ कर सकता है।
इस दिन तक अपने फास्टैग की करवा ले केवाईसी, नहीं तो हो जाएगा डीएक्टिवेट। यदि आपने अपने फास्टैग के केवाईसी नहीं करवाए हैं तो जल्द से जल्द इसके केवाईसी करवा ले। यदि आप ऐसा नहीं करवाते हैं तो आपके बिना केवाईसी वाले फास्टैग को ब्लैक लिस्ट में रख दिया जाएगा या डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। बता दें कि इस बात की घोषणा National Highway Authority of India यानी एनएचएआई द्वारा की गई है। एनएचएआई ने कहा है कि फास्टैग केवाईसी अपडेटेड करने की डेडलाइन इकतीस जनवरी है। इसके तहत आप इकतीस जनवरी से पहले ही यह जरूरी काम करवा लें, जिससे आपको कोई दिक्कत ना हो। यदि आप ऐसा नहीं करवाते हैं तो आपके फास्टैग को ब्लैकलिस्टेड या डीएक्टिवेट कर दिया जाएगा। हम प्रतिदिन आपसे पांच ऐसे जरूरी सवाल पूछेंगे और उसके जवाब बताएंगे जो कि बीपीएससी, बिहार पुलिस, दरोगा समेत एसएससी जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। सवाल इतिहास, बिहार स्पेशल विज्ञान, current affairs और भूगोल से रहेंगे। पूछे गए पांच सवालों में आपने कितना सही उत्तर दिया है यह हमें कमेंट करके जरूर बताएं। तो हमारा पहला सवाल है, हाल ही में किस तिथि को गुरु गोविंद सिंह जयंती मनाई गई है? ऑप्शन ए है सत्रह जनवरी, ऑप्शन बी है अठारह जनवरी, ऑप्शन सी है सोलह जनवरी, ऑप्शन डी है पंद्रह जनवरी। इसका सही उत्तर है सत्रह जनवरी। हाल ही में भारत के किस पूर्व मुख्य न्यायाधीश को असम के सर्वोच्च सम्मान असम वैभव से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन ए है डीवाई चंद्रचूड़, ऑप्शन बी है एमपी शास्त्री, ऑप्शन सी है रंजन गोगोई, ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है रंजन गोगोई। हाल ही में कहा कि बेगमपेट एयरपोर्ट पर विंग्स इंडिया 2024 प्रदर्शनी शुरू हुई है? ऑप्शन ए है तमिलनाडु, ऑप्शन बी है हैदराबाद, ऑप्शन सी है patna, ऑप्शन डी है दिल्ली। इसका सही उत्तर है हैदराबाद। बिहार के किन राज्यों में सबसे अधिक गन्ना उत्पादन होता है? ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश और राजस्थान, ऑप्शन बी है बिहार हरियाणा, ऑप्शन सी है राजस्थान और हरियाणा, ऑप्शन डी है बिहार और उत्तर प्रदेश। इसका सही उत्तर है बिहार और उत्तर प्रदेश। बिहार में कृषि रोड मैप की शुरुआत कब हुई थी? ऑप्शन ए है 2006, ऑप्शन बी है उन्नीस सौ इक्यानवे, ऑप्शन सी है 2008, ऑप्शन डी है 2013। इसका सही उत्तर है 2008। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है समित यादव, जितेंद्र ठाकुर, विकास दास, राजीव कुमार, नुन्नू, गोलू कुमार, भोला कुमार, मंटू कुमार, अजय पाठक, अंजू कुमारी, जलेश्वर शाह, अभिषेक कुमार, एमडी साकिर हुसैन, रोहित कुमार सिंह, गोनर शर्मा, मुकेश, अतीक खान, संगम धामी, प्रकाश पवन, विक्की कुमार, सिमरन कुमारी, एजाज खान, अनवर करीम खान, रवि कुमार राम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, Ram Mandir में प्राण प्रतिष्ठा को लेकर आपकी तरफ आज क्या तैयारी चल रही है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए फिलहाल इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना, अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद।